हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
बिहार में तेजस्वी यादव और उनकी पार्टी ने थाली बजाकर बीजेपी और जेडीयू सरकार का विरोध किया। जेडीयू के महासचिव KC Tyagi ने कहा है कि तेजस्वी के पास कोई अनुभव नहीं है, वो विपक्ष की भूमिका भी ठीक से नहीं निभा पा रहे।
बीजेपी नेता अमित शाह आज बिहार में वर्चुअल रैली को संबोधित करेंगे। इसे एक तरह से बिहार चुनाव के लिए बीजेपी और एनडीए के प्रचार का आगाज माना जा रहा है। हमारे साथ बीजेपी के गठबंधन में सहयोगी जेडीयू के वरिष्ठ नेता KC Tyagi जी हैं, उनसे बात करते हैं। त्यागी साहब, इसे चुनाव प्रचार के आगाज के तौर पर देखा जाए?
देखिए, नवंबर में वहाँ पर चुनाव आहूत है। अगर कुछ विषम परिस्थितियाँ नहीं हुई तो नवंबर में चुनाव होगा और हमारा तीन पार्टियों का जो गठबंधन है एनडीए, उसके चुनाव की ये पहली रैली है जो डिजिटल India के प्रचार और प्रसार का भी तरीका है। अब संक्रमण के दौरान डिजिटल वर्ल्ड की जो उपयोगिता बढ़ी है, जो प्रचार प्रसार हुआ है, उसमें अब जनता को संबोधित करने का एक बड़ा केंद्र बिंदु ये भी बना है। और आने वाले चुनाव में भी जिस तरह से जनसभाएँ बड़ी हुआ करती थी, जिस तरह से रैली निकलती थी, जिस तरह से रोड जुलूस निकलते थे, वो इस युग में लगभग मुश्किल हो गया है। लिहाजा प्रचार और प्रसार के ये माध्यम भी बहुत सक्रिय भूमिका निभाएँगे ऐसा लगता है। और उसी सिलसिले में वो अपने बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे हैं। निसंदेह उनका मेन मकसद जो है वो मोदी सरकार के द्वारा छह वर्षों में जो जनहित में की गई योजनाएँ हैं उनका प्रचार प्रसार है। लेकिन हमें प्रसन्नता है कि इसका लाभ एनडीए को अपने प्र, अपने प्रचार माध्यमों को मजबूत करने के लिए मिलेगा।
त्यागी साहब, लेकिन चलिए, ये तो एनडीए ने एक तरह से शुरुआत की है, बीजेपी ने शुरुआत की है, वर्चुअल और डिजिटल जो रैली करके संबोधित कर रहे हैं अपने कार्यकर्ताओं को, लेकिन आपकी जो मुख्य विपक्षी पार्टी है आरजेडी, वो उसी पुराने तरीके पे है। थाली वाली बजाने का कार्यक्रम है, कहा गया है कि गरीब अधिकार दिवस और इस तरह से विरोध कर रहे हैं, इसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं, लोकतंत्र में विपक्ष की भी एक सारगर्मित और संयत भूमिका है, लेकिन लालू जी की अनुपस्थिति में वो गंभीर और आक्रामक विपक्ष अब नहीं रहा। वो रहते थे तो तमाम मतभेदों के बावजूद वो माहौल को अपने अपने तरीके से गरमाए रखते थे। श्री तेजस्वी यादव अनुभवहीन हैं, उन्हें ना तो विपक्ष की भूमिका निभाने का अनुभव है और न राजकाज चलाने का। और जिस तरह का आचरण पिछले दिनों उन्होंने किया है वो बहुत ही अफसोसजनक है, पूरे संक्रमण काल में सिर्फ वो एक हफ्ते के लिए पटना दिखाई दिए और उसमें अपनी माता श्री के साथ गोपालगंज पदयात्रा करेंगे, जिससे सोशल डिस्टेंस का जो बेसिक कंसेप्ट है उसका भी उल्लंघन हुआ। और अब बजाय सकारात्मक भूमिका निभाने के चुनाव के मौके पर वो विरोध रैली कर रहे हैं।